अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Cook with Shagufta. आज मैं फ़र्स्ट टाइम कैमरे के सामने आई हूँ। इससे पहले मैं एक साल से बिहाइंड the camera काम कर रही थी। ये सब आपकी मोहब्बत है और आपकी सपोर्ट है और मेरे घर वालों की सपोर्ट की वजह से आज मैं सामने आई हूँ। और आपने जितना प्यार मुझे दिया है, इसी तरह आप मुझे अपना प्यार देते रहिएगा ताकि मैं अच्छी से अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आती रहूँ। और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए ना जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें। बेल आइकॉन को क्लिक करने से आपको मेरी सबसे पहले रेसिपी देखने को मिलेगी और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर फ़ौरन चलते हैं रेसिपी की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। aloo manchurian बनाने के लिए मैंने लिए हैं तीन अदद आलू। आलूओं को मैंने पहले से ही धो लिया था। अब आलूओं को मैं अच्छी तरह से पील कर लेती हूँ, छिलके उतार लेती हूँ। आप काफ़ी अरसे बाद मेरी वॉइस रिकॉर्डिंग सुन रहे होंगे और ये आप लोगों का प्यार ही है जो कि मैं दोबारा से वॉइस रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। I hope कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे, मेरी रेसिपी को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए मैंने बहुत अच्छी तरह से छील लिए हैं और मैं आपको कटिंग करके दिखाती हूँ। सबसे पहले मैंने साइडें उतारी हैं, ये आप देख सकते हैं। अब मैं इन्हें सेंटर से काटूंगी आलूओं को और इस तरह ये बिल्कुल क्यूब्स की तरह कटिंग होंगे और इसी तरह आपको लगेगा जैसे ये पनीर की तरह कटिंग किए हुए हैं मैंने। ये देखें कितने खूबसूरत लग रहे हैं कटिंग किए हुए। कोई भी चीज़ बनाते वक्त थोड़ा सा तो टाइम लगता है, इसलिए वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा देखिएगा। और ये देखें मैंने सारे कटिंग कर लिए हैं और पानी मैंने पहले ही फ्लेम पे रखा हुआ है ताकि पानी बॉईल हो जाए। पहले पानी में हम हाफ टी स्पून नमक डाल देते हैं। नमक डालकर अच्छी तरह से मैं हिला रही हूँ। अब इसमें मैं पाँच मिनट के लिए आलूओं को पकाऊंगी पानी में ताकि आलू अच्छी तरह से अंदर तक गल जाएं।
आलू जब अंदर तक गल जाएंगे तो फ्राई करने में हमें बहुत आसानी होगी। अगर अंदर तक आलू नहीं गले होंगे तो ये फ़ौरन से फ्राई नहीं होंगे, बहुत काफ़ी देर लगेगी हमें फ्राई करते हुए। और ये देखें, पाँच मिनट में आलू अंदर तक गल चुके हैं। अब मैं इन्हें निकाल रही हूँ और पानी में फेंक दूँगी। आलू को हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने से पहले हम बैटर तैयार करते हैं, जिसके लिए मैं बाउल में दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ और तीन टेबल स्पून मैदा डाल रही हूँ। चम्मच आप देख सकते हैं, मैं लेबल नहीं डाल रही हूँ, बल्कि भर भर कर डाल रही हूँ। और साथ ही हाफ टी स्पून नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। हाफ टी स्पून लहसुन का पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास लहसुन का पाउडर नहीं है तो आप लहसुन की पेस्ट भी डाल सकते हैं इसकी जगह। हाफ टी स्पून लाल फूड कलर डाल रही हूँ और थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। ये देखें, मैंने पहले थोड़ा सा पानी डाला है और बाद में दोबारा से पानी मैं इसमें डाल गई। ये देखें, मुझे गाढ़ा लग रहा है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। ये देखें, ये इस तरह का होना चाहिए, गाढ़ा गाढ़ा सा। अब आलू मैं इसमें डाल दूंगी और अच्छी तरह से चम्मच चलाएंगे ताकि सारे आलूओं में अच्छी तरह से कोटिंग लग जाए। पाँच मिनट के लिए मैं इसे रख रही हूँ। ये देखें, पाँच मिनट हो गए हैं और कोटिंग बहुत अच्छी तरह से हर आलू में लग गई है। नमक भी, हर चीज़ बहुत अच्छी तरह से आलू में लग चुका है। अब मैं इन्हें फ्राई करती हूँ। फ्राई करने के लिए पहले ही ऑयल मैंने फ्लेम पर रखा हुआ है कढ़ाई में डालकर, और एक एक करके हम आलू डालेंगे। एक साथ आलू नहीं डालेंगे, एक साथ डालेंगे तो सारे एक दूसरे के साथ चिपक सकते हैं, वो हमें अलग करने में थोड़ी सी मुश्किल होगी, इसलिए हम पहले से ही एक एक करके डालेंगे। और डालते ही फ़ौरन से चम्मच नहीं चलाएंगे, बल्कि कुछ सेकंड बाद हम चम्मच चलाएंगे। ये देखें, तकरीबन दो मिनट बाद मैंने इसे चम्मच से हिलाया है और जैसे ही ये क्रिस्पी से होंगे मैं इन्हें निकाल लूँगी। और कलर देखें, माशाल्लाह कितना खूबसूरत आया है।
ये देखें, बहुत अच्छी तरह से क्रिस्पी हो चुके हैं। अब मैं इन्हें निकाल रही हूँ और ये अब मैं दोबारा से फ्राई कर रही हूँ। दोबारा से फ्राई करने से ये बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से क्रिस्पी होंगे। और ऑयल देखा था आपने कितना गर्म था। इस टाइम बस मैं दो मिनट तक ही पकाऊंगी, ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, क्योंकि ये फ्राई तो हो चुके थे लेकिन हमने इन्हें दोबारा से क्रिस्पी करना था। ये देखें कितनी अच्छी तरह से क्रिस्पी हो चुके हैं। ये देखें, आलू मैंने निकालने के बाद ये ऑयल निकाल लेना है कढ़ाई में से। और ये देखें, ऑयल मैंने निकाल दिया है, सिर्फ दो टेबल स्पून ऑयल मैंने कढ़ाई में रहने दिया है। और ऑयल में डाल रही हूँ वन टेबल स्पून चॉप किया हुआ लहसुन। लहसुन को डालकर हम ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, बस हल्का सा सोते करेंगे। और जैसे ही लहसुन की खुशबू आने लगेगी, मैं इसमें शिमला मिर्च कटिंग की हुई डाल दूंगी। ये देखें, लहसुन की खुशबू आने लग गई है। अब मैं इसमें कटिंग की हुई क्यूब्स में शिमला मिर्च डाल रही हूँ, जो कि दो अदद थी शिमला मिर्च। शिमला मिर्च भी डालकर हम हल्का सा भूनेंगे ताकि शिमला मिर्च भी की भी जो क्रिस्पीनेस है वो इसी तरह बरकरार रहे, नरम ना हो। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थाइम। अब थाइम की जगह ओरिगानो भी डाल सकते हैं। हाफ टेबल स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ soya sauce. One tablespoon chilli sauce डाल रही हूँ। हाफ टेबल स्पून सिरका डाल रही हूँ और वन टेबल स्पून चॉप की हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ। बस कुछ सेकंड ही चम्मच चलाएंगे, ज़्यादा नहीं चलाएंगे। और इस टाइम मैंने फ्लेम बंद कर दिया है। अब मैं इसमें आलू डालूंगी जो हमने फ्राई किए हुए थे। आलू हम उसी टाइम डालेंगे जब हम फ्लेम को बंद कर देंगे, क्योंकि आलू डालने के बाद हमने पकाना नहीं है, बस चम्मच चलाना है ताकि सारी सॉस और जो भी हमने मसाले डाले हैं वो आलूओं में अच्छी तरह से लग जाएं। ये देखें, aloo manchurian हमारा तैयार हो चुका है।
ये देखें माशाल्लाह बहुत मज़े के aloo manchurian तैयार हुए हैं। I hope कि आपको बहुत पसंद आएंगे। जब आप इसे घर में बनाएंगे तो ये बड़ों को तो बहुत पसंद आएंगे, ये बच्चों की भी बहुत पसंदीदा डिश है क्योंकि ये बिल्कुल स्पाइसी नहीं है। जब बच्चे खाएंगे तो वो आपसे बार-बार इसकी फरमाइश करेंगे। और अगर रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।